गर में आज कोई है यह नहीं सब चले गए ख़नेटा कड़ा गया बतन कहा गया है तो अभी टाइम हो रहा है दो बच के 25 मिनट तो लंच टाइम तो हो गया मगर यहाँ घर में आज कोई है नहीं सब चले गए घूमने के लिए और बताया भी नहीं ऐसे अकेले चले गए हमें छोड़ के मैं भी अकेला हूं और अल्यास भी है बागी सब घर वाले घूमने गए लंच टाइम हो गया तो घर वाले है नहीं लंच कोन बनाएगा भई अब रेट खाने पड़ेगी आज भी तो कल से मेरी तब्यत बिल्कुल खराब थी बहुत ज्यादा बुखार था तो आज थोड़ी से तब्यत बिल्कुल ठीक है हलका सा जुका सा जुकाम है वो भी के लोगा में देखाना जया व लुस्ता में ऐसरो टाइपू ममण आज वहत वाया वाया फांदा तक तुम क्या बना रही हो ? मेगी सनाटा भाई मेगी खाता है जब भी घर पर कोई नहीं होगा या लच नहीं बनेगा तो फिर सनाटा भाई सिर्फ मेगी खाएगा अब इसके पास मेगी है या नहीं यह भी नहीं पता कि लेकर आया है कि लेकर आया है मेगी है कि नहीं है यहां पर भी नहीं है यहां भी कि रात को मैंने ब्रेट आदी कहाईजी तो आज खा लेता हूं जेम के साथ खा लेता हूं इसलिए ज्यादा है तो मेरे लिए भी बना लो जाहे बना रहा है तो आज दादू नहीं आया पदानी क्यों रोजन आता है आठ वर्क सीखने के लिए आ जाये हैं वैसे दो बजे आत कि यह लें से डागे से लेकिया ब््रेट लेकि जगार हमारा हो गया है अल्यास लेने गए अपने लिए मे最 ब्रिट लेने चह्टी पानी को गरम करने के लिए चोड़ चला घया फानि तो चिसी से मी कर चलिए जी बिस्मिला करते हैं तो फाइनली मेरा तो लंच हो गया अलहमदुलिल्ला सनाटा भाई भी आगया उसकी बेगी बन रही अभी मुझे पसंद नहीं वो समेल है न दवाई की जैसे लगती है सनाटा भाई पता नहीं कैसे खा लेता है उबल रहा है तुमारा पानी तो ले गए यहां existing कि वाइज बिल्कुल अकेला उगया हो गर पर बिल्कुल बोर हो रहा हूं कोई भी नहीं यह घर पर आज तो आज तो बिल्कली घर में बहुत सनाट रहेक्वार बिल्कुल खामोशा ॢ। रिलेक्सिंग आज दादू भी नहीं आया पता नहीं क्यों आज पता नहीं इसने चुटी कर लिए आज उसको सीखना नहीं था मैंने पौन भी नहीं किया मुझे लगा वो खुदी आ जाएगा लगता है उसका शोक खतम हो गया और दादू मुझे कल बोल रहा था कि मैं सारे लोक्स में अभी नजर आऊंगा तो आज के विलोग में वो नजर नहीं आए आज को बिल्कुल ही घर खाली हो गया नादू भी नहीं आया और रियास बी चला गया और सारे घर वाले भी घुमने चले गए और मैं घर पर बिल्कुल अकेला हो गया तो साड़े पांच बज ग कि फीन लिए हैं, स गाज आज अभी मैं चेक करता हूं कि चाय का क्या सीन है पहले मैं चेक करता हूं दूध है के नहीं है अभी चेक करता हूं दूद तो नहीं गाइस सो गाज दूध तो हैCryكن में बाहर आएगा हो घर तो अकेला हो जायेगा तो फिर मुझे घर पर ताला लगाना पड़ेगा फिर जाना पड़े ग़ा द्ध लेने के लिए तो पहले आप ताला भाइस की चांवी ट्रूनीपडेगी तो बिलगे अभी इसी विशित लगती होग?" यह वाली चावी लगा कर देपने, शायद खुल जाए, लो जी चावी तो लगा दी, अब खोलते हैं इसको, अब लगाते हैं ताला, अब लग चुका है, तो अब चलते हैं दूद लेने के लिए, मैं अब आया हूँ दूद लेने, और मैं यह चीज देख रहा हूँ कितने कुपसरत बनी हुई यह तो रियल लग रही है, कि यह लग दाउन इन दिफ्रेंट सीरीज, और वर्टूर कॉनेक्शन फोल्स अपार्ट, क्यूस इस बेन तो मैंने यह सिंस कालिफोर्निया, सुगरी सपाइनलंई इस दूद लेकर आगया, चलोबी चाय बनाते हैं चलिया जी बिसमिल्ला करते हैं, थोड़ी सी चीनी भी डाल देते हैं थोड़ी सी पति भी डाल देते हैं, सो गैस चाय उबल गई है चाय तो बन चुकी है यह रही चाय और मैं प्याले में पीता हूँ चलिए जी बिसमला कर लेते हैं चाय तो बहुत जबरदस्ट बनी आज घर वालों को पता निये पता निकाब आएंगे मैं सोच रहा हूँ के घर को ताला लगा के सरनाट के बास जाता हूँ शौप पर सो गईस में अभी दुकान पर आए हूँ साबिर भाई भी और दिल्दार भाई भी दिलदार भाई इसकी वीडियो बना रहा है साबिर भाई की साबिर भाई और दिलदार भाई दोनों जुहें तिक टो के बड़े शुकीन है घर वाले वापसी आ गए है और निजाम भाई भी मेरे साथ है अभी अभी हम जा रहे हैं पार्किंग ए गाड़ी वहाँ पार्क करनी है फिर आना है घर वापसी अभी आठ भजने वाले हैं और निजाम भाई अभी गया है दोबी वाली शौप क्योंकि उसने कोड़ दिया दुलने के लिए वह भी कोड़ लेने जा रहा है फिर चलते हैं पार्किंग की तरफ अब है जो है वह समा है तुम्हे रहे सकी तो रबा है अब है जो है अभी हम गाड़ी पार्किंग में खड़ी कर रहे हैं हम वापसी बाइक पर जाएंगे हम बाइक खड़ी करके गए थे तो अभी बाइक पर जाएंगे वापसी घर अब है जो है वह समा है तुम्हेरा सगी तो रबा है अब है जो है वह समा है सो गाईज अभी रात हो गई है और मैंने विलोग एडिट कर लिया है तो अभी मैं कंबल के अंदर हूँ कि बहुत ज़्यादा सर्दी है अभी टैम सड़े ग्यारा हो रहे हैं विलोग अच्छा लगा हो तो लाइक करें कमेंट्स करें शेयर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडिय झाल